नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel technology tutorial 2.0 में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं Bihar Beltron DEO previous year paper eight, जो कि खान सर बुक का ये प्रीवियस सेट है, सेट है आठ नंबर। और ये जो सेट प्रैक्टिस है ये दस बारह दो हज़ार उन्नीस को पूछा गया, ये प्रीवियस क्वेश्चन है। बारह से एक शिफ्ट में पूछा गया ये क्वेश्चन। तो चलिए बिना देर के हुए आज का सेट प्रैक्टिस शुरू करते हैं। और इसको सेट का पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया गया है, तो आप वहाँ से टेलीग्राम चैनल से आप पीडीएफ अगर चाहते हैं तो पीडीएफ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके आप पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। और पहला नंबर क्वेश्चन बताना है कि एम एस एक्सेल में सेल फॉर्मेटिंग ऑप्शन के तहत आप बहुत सारे विकल्प देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उनमें से एक विकल्प नहीं है। तो कौन इसमें से विकल्प नहीं है, फॉर्मेट ऑप्शन में नहीं मिलेगा। तो टाइडी जो है, टाइड जो है ऑप्शन सी इसका जो है सही आंसर होगा कि ये ऑप्शन जो जो दिया हुआ है ये उसमें उपलब्ध नहीं होता है। कहाँ पे फॉर्मेट विकल्प मिलता है तो होम मेन्यू के में मिलेगा। यहाँ पे एम एस एक्सेल में आएंगे और यहाँ देखेंगे तो होम मेन्यू है, होम मेन्यू में आएंगे, यहाँ पे सेल्स ग्रुप में, सेल्स ग्रुप में देखेंगे तो यहाँ पे फॉर्मेट ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको हाइड अनहाइड मिल जाएगा, ये सब जो है मिल जाएगा। लेकिन ये जो है ऑप्शन जो है सी में जो है टाइडी जो दिया हुआ है, टाइड जो दिया हुआ है टाइडी, ये ऑप्शन आपको उसमें नहीं मिलेगा। तो हाइड अनहाइड और ऑटो फिल भी उसमें उपलब्ध है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला दो नंबर क्वेश्चन बताना है कि विंडो में सिस्टम सेटिंग, विंडो में विंडोज़ में सिस्टम सेटिंग का बदलाव खाली स्थान के माध्यम से किया जाता है। तो विंडोज़ में जो है सिस्टम सेटिंग का बदलाव किसके माध्यम से किया जाता है ये बताना है। तो किसके सहायता से किया जाता है, तो कंट्रोल पैनल के सहायता से किया जाता है। कंट्रोल पैनल में सारा सेटिंग आपको उपलब्ध होता है, तो कंट्रोल पैनल से आप बदलाव कर सकते हैं। अगला है तीन नंबर क्वेश्चन, और तीन नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कुछ एम एस एक्सेल वर्जन कुछ आ, कुछ समान टेक्स्ट ओरिएंटेशन ऑप्शन प्रस्तुत करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा इससे संबंधित अमान्य है, यानी कि अमान्य मतलब हुआ कि गलत कौन सा है ये बताना है। तो कौन सा गलत है कि ओरिएंटेशन जो है टेक्स्ट को घुमाने के लिए ऑप्शन देता है, तो कौन सा इसमें ऑप्शन है जो कि उपलब्ध उसमें नहीं होता है ये बताना है। तो ऑप्शन ए में देखेंगे तो टेक्स्ट बॉटम जो है ये ऑप्शन उसमें नहीं होता है। कहाँ पे ये ओरिएंटेशन का ऑप्शन मिलता है तो होम मेन्यू में ही मिलता है। यहाँ पे एम एस एक्सेल में आएंगे तो होम मेन्यू में आपको यहाँ पे अलाइनमेंट ग्रुप में ओरिएंटेशन ऑप्शन मिलेगा, जिसमें कि आप ये सब मिलेगा, वर्टिकल एंगल हो गया, वर्टिकल हो गया, रोटेट टेक्स्ट अप हो गया, रोटेट टेक्स्ट डाउन हो गया, फॉर्मेट सेल अलाइनमेंट, ये सब जो है इस तरह से आ, आप घुमा सकते हैं टेक्स्ट को। तो यहीं से क्वेश्चन बन रहा था। तो इसका आंसर क्या होगा, टेक्स्ट बॉटम जो है उसमें ऑप्शन नहीं होता है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला चार नंबर क्वेश्चन बताना है कि किसी प्रारूपी छः फेज वाले कंपाइलर का फेज थ्री खाली स्थान है, तो फेज थ्री क्या है, तो ये इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर बताना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा मान्य संबंधी विशेष विश्लेषण है। तो है प्रारूपी छः फेज वाले कंपाइलर का फेज थ्री है क्या है, तो मान्य संबंधी विश्लेषण है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला बताना है पाँच नंबर एक्सेल दो हज़ार सोलह में निम्नलिखित में से कौन सा एक वैध चार्ट का प्रकार है। तो चार्ट का प्रकार इसमें से कौन है ये बताना। चार्ट का प्रकार कहाँ पे मिलता है, तो इंसर्ट मेन्यू में आप देखेंगे यहाँ पे तो चार्ट एक ग्रुप का नाम होता है, जिसमें कि आपको column chart, line chart, pie chart, bar chart, area chart, scatter chart, ये सब जो है ऑप्शन क्या है तो चार्ट का प्रकार है। तो यहाँ पे कौन सा इसमें से ऑप्शन में उपलब्ध है, तो यहाँ पे देखेंगे स्केटर चार्ट जो है इसमें क्या है, तो ये स्केटर क्या है, एक चार्ट का प्रकार है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला देखेंगे छः नंबर, और छः नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सेल्स में समान फार्मूला कॉपी करने के लिए सेल्स को सेलेक्ट करना चाहिए और एक सामान्य तरीके से फार्मूला लिखना चाहिए, जैसे कि आप इसे पहले जैसे कि सेल के लिए करेंगे और फिर सभी सेल के लिए समान फार्मूला हासिल करने के लिए खाली स्थान का प्रेस करेंगे, यानी कि सेम जो है फॉर्मेट लाने के लिए किसका उपयोग करेंगे, किस शॉर्टकट की क्या, तो कंट्रोल प्लस इंटर का उपयोग करेंगे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं और अगला सात नंबर क्वेश्चन बताना है। सात नंबर क्वेश्चन में पूछा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बाकी से अलग है, तो कौन इसमें से अलग है, तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या है, तो एक प्रिंटर का प्रकार है, ड्रम प्रिंटर भी एक प्रिंटर का प्रकार है, लाइन प्रिंटर भी एक प्रिंटर का प्रकार है, लेकिन थ्री डी प्रिंटर कोई प्रिंटेड प्रिंटेड नहीं होता है। प्रिंटेड ये जो है थ्री डी प्रिंटेड होता है, जो थ्री डी पिक्चर जो है उसको प्रिंट करके निकालता है, तो जो प्रिंट फोटो होता है वो होता है थ्री डी, ना कि प्रिंटर ही थ्री डी होता है। तो ऑप्शन बी जो है अलग है। अगला आठ नंबर क्वेश्चन बताना है कि आप विंडोज़ टेन में किसी नई डिवाइस को इंस्टॉल करने के लिए किस प्रकार का पहल करते हैं। तो बोला जा रहा है कि विंडोज़ टेन है और कोई डिवाइस को मतलब इंस्टॉल करना है, तो इंस्टॉल करने के लिए स्टेप बताना है कि इंस्टॉल कैसे कैसे करेंगे। तो इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है और बाकी यहाँ पे तो यहाँ देखेंगे ऑप्शन बी में देखेंगे तो कह रहा है कि स्टार्ट पे जाएंगे, उसके बाद डिवाइसेस पे जाएंगे, डिवाइसेस पे जाने के बाद सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट कर सेलेक्ट सिलेक्टेड पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ब्लू ब्लूटूथ एंड अंदर अंदर डिवाइसेस पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, इंस्टॉल हो जाएगा। ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला बताना है नौ नंबर, नौ नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि इस एड्रेस के एड्रेस क्लास का पता लगाएं। एड्रेस का क्लास का पता लगाने के लिए शुरू वाले जो ये होता है इसको देखना है, तो इसे कौन से क्लास में जाएगा ये बताना है। तो यहाँ पे हम एक पिक्चर दिखा रहे हैं, यहाँ पे देखेंगे तो क्लास ए में वन से लेकर एक सौ छब्बीस तक जब आता है तो क्लास ए में जाता है, और क्लास बी में एक सौ सत्ताईस से एक सौ इक्यानवे तक होता है, और क्लास सी में एक सौ बिरानवे से दो सौ तेईस तक होता है, और क्लास डी में दो सौ चौबीस से दो सौ उनचालीस तक होता है, और क्लास ई में होता है दो सौ चालीस से दो सौ संतावन तक। तो यहाँ पर कितना दिया हुआ है, तो यहाँ पे दिया हुआ है दो सौ इकतीस। दो सौ इकतीस किस क्लास में जाएगा, यहाँ से बताना है आपको कि दो सौ इकतीस किस क्लास में जाएगा, तो दो सौ इकतीस जाएगा दो सौ चौबीस और दो सौ उनचालीस के बीच है, तो क्लास डी में चला जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा क्लास डी, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला दस नंबर है कि एम एस पावर पॉइंट में करेंट स्लाइड को डुप्लीकेट करने के लिए शॉर्टकट की क्या होता है। तो करेंट स्लाइड को डुप्लीकेट करने के लिए क्या शॉर्टकट की होता है, तो कंट्रोल डी होता है। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर बताना है, और ग्यारह नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एम एस पावर पॉइंट में slide sorter view, slide sorter view खाली स्थान है। तो स्लाइड सोटर व्यू क्या काम करता है ये बताना है, क्या है स्लाइड सोटर व्यू। तो स्लाइड सोटर व्यू क्या है, तो प्रेजेंटेशन के किसी ओवरऑल प्रेजेंटेशन के किसी ओवरऑल व्यू के लिए थंबनेल फॉर्मेट फॉर्म्स में स्लाइड्स को डिस्प्ले करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर होगा। और यहाँ पे स्लाइड सोटर हम दिखाना चाहेंगे, पावर पॉइंट में आएंगे और पावर पॉइंट में यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे दो तीन और स्लाइड लेते हैं, कंट्रोल एम से हम स्लाइड लेते हैं, तीन स्लाइड हम यहाँ पे ले लिए। और देखेंगे यहाँ पे स्लाइड सोटर में देखने के लिए व्यू मेन्यू में जाएंगे, व्यू मेन्यू में आपको मिलेगा प्रेजेंटेशन व्यूज ग्रुप, इसी में मिलेगा आपको स्लाइड सोटर। इस पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि सभी स्लाइड थंबनेल के आकार में छोटा छोटा इस तरह से एक साथ दिख जाएगा। तो यही होता है स्लाइड सोटर व्यू। चलिए आगे चलते हैं बारह नंबर क्वेश्चन पे। और बारह नंबर क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड 2016 के एक टेबल में नियत कॉलम की अधिकतम संख्या कितना होता है। तो एम एस वर्ड में टेबल जो बनाते हैं उसमें अधिकतम कॉलम की संख्या कितना ले सकते हैं ये पूछा जा रहा है। तो कितना ले सकते हैं, तो मैक्सिमम कॉलम की संख्या तिरसठ ले सकते हैं। वहीं अगर रो की संख्या पूछा जाए कि रो की संख्या कितना मैक्सिमम ले सकते हैं तो बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ रो की संख्या ले सकते हैं। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा कि अधिकतम कॉलम की संख्या तिरसठ ले सकते हैं। अगला है तैंतीस तेरह नंबर क्वेश्चन कि नीचे की किस डिवाइस का ज़्यादातर उपयोग यूजर्स की फाइल्स को कॉपी या मूव करने के लिए किया जाता है। तो कॉपी या मूव करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, यानी कि आ, कोई भी डाटा है और उसे आप एक लैपटॉप से दूसरे कंप्यूटर में ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए किसका यूज करते हैं, तो पेन ड्राइव का। ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर है कि पेन ड्राइव से मूव या कॉपी करने के लिए यूज किया जाता है। अगला चौदह नंबर क्वेश्चन बताना है और चौदह नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि संपूर्ण वर्कशीट के बैकग्राउंड का रंग सिलेक्टेड, सॉरी क्वेश्चन यहाँ से है, क्वेश्चन चौदह नंबर है कि जब एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में आप होम मेन्यू में जाएंगे, उसके बाद फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट पे जाने के बाद ऑर्गेनाइज पे ऑर्गेनाइज सीट पे जाएंगे, ऑर्गेनाइज सीट में जो भी ऑप्शन होगा उसमें मिलेगा टेब कलर, टेब कलर को सिलेक्ट करते हैं कर सिलेक्ट करते हैं और जो कलर्स को मैट्रिक्स दिखा दिखाई देता है उनमें से एक पर कलर को क्लिक करते हैं तो क्या होता है। तो ये जो है प्रोसेस बताया गया है, इस प्रोसेस से क्या होगा ये बताना है। तो इस प्रोसेस से क्या होगा कि जो sheet one, sheet two, sheet three लिखा हुआ रहता है, सीट का नाम जहाँ पे जो लिखा हुआ रहता है वो जो है कलर में आ, जा, आ जाएगा। जो भी कलर आप चूज करेंगे तो वो कलर में आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर बताना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी में देखेंगे तो बोला रहा है कि निचले हिस्से में वर्कशीट, वर्कशीट यानी सीट को टेब के बैकग्राउंड का रंग सिलेक्टेड रंग में बदल जाएगा। जो भी कलर सेलेक्ट करेंगे उस कलर में बदल जाएगा। यहाँ पे हम इसे प्रैक्टिकल करके दिखाना चाहेंगे। एम एस एक्सेल में आएंगे इसके लिए और सीट वन, सीट टू, अभी सीट वन रेड कलर में हो गया है तो सीट टू को हम इस, इसका कलर देना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, तो होम मेन्यू में रहेंगे और होम मेन्यू में आपको यहाँ पे फॉर्मेट एक ऑप्शन मिलेगा सेल्स ग्रुप में, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आना है और ऑर्गेनाइज सीट पे, ऑर्गेनाइज सीट पे यहाँ पे मिलेगा टेब कलर, टेब कलर पे जाएंगे तो क्या होगा कि यहाँ पे कलर आपको मिल जाएगा और जो भी कलर आप देना चाहते हैं सीट के नाम के बैकग्राउंड में तो ये वो सेलेक्ट करेंगे तो क्या होगा कि यहाँ पे कलर जो है आ जाएगा। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हम ग्रीन सेलेक्ट किए तो ग्रीन हो गया।
तो यही क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा रहा था, तो उम्मीद है कि सही ढंग से समझ गए होंगे ये क्वेश्चन। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बताना है पंद्रह नंबर, और पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वर्कबुक के प्रो वर्कबुक के प्रोटेक्शन के तहत प्रोटेक्शन के तहत एम एस एक्सेल में हम स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, जिसका आज से सीट सीट्स पर कुछ निषेधों से है। इस संबंध में निम्नलिखित में से विकल्पों में कौन सही निषेध है? तो कौन सा आ, किस तरीका से लगा सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ये बताना है। तो यहाँ आंसर क्या होगा, इसका आंसर बताना है, आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन सी में देखेंगे तो मूव्ड, उसके बाद इंटर इंटर इंसर्टेड और डिलीटेड, ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन पे, और सोलह नंबर क्वेश्चन है कि किसी प्रारूपी सी प्रोग्राम में दो बातें क्या है? तो इसका आंसर क्या होगा, सोलह का सोलह का आंसर हो जाएगा कि दो कथन दिया हुआ है और कौन इसमें से सही है। एक में दिया हुआ है ए बराबर फाइव और बी बराबर प्लस प्लस ए, और दूसरा कथन दिया हुआ कि ए बराबर फाइव और बी बराबर ए प्लस प्लस है। तो कौन सा सही है, ये क्या हो जाएगा इस, इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सिक्स सिक्स और सिक्स फाइव, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं और अगला सत्रह नंबर क्वेश्चन बताना है। सत्रह नंबर क्वेश्चन में कि संक्षिप्त रूप डब्ल्यू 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 के का फुल फॉर्म बताना है। इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो वर्ल्ड वाइड वेब हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला अठारह नंबर क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में मेल मर्ज डॉक्यूमेंट को व्यक्तिगत बना देने बना लेने का खाली स्थान फील्ड एक तरीका है। तो कौन सा फील्ड एक तरीका है ये बताना है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा मर्ज फील्ड एक तरीका है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा कि एम एस वर्ड में मेल मर्ज डॉक्यूमेंट को व्यक्तिगत बना लेने का मर्ज फील्ड एक तरीका है। अगला सोलह नंबर क्वेश्चन है और सोलह नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एम एस एक्सेल में कंट्रोल प्लस स्पेस कुंजी संयोजन का उपयोग खाली स्थान के लिए किया जाता है। तो कंट्रोल प्लस स्पेस का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बताना है कि इसके इसके लिए कॉलम को सेलेक्ट करने का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस स्पेस। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि किसी कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस स्पेस होता है। और अगर रो को सेलेक्ट करना है तो रो को सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट प्लस स्पेस बार को प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि रो सेलेक्ट हो जाएगा। तो इसका आंसर कॉलम यहाँ पे कंट्रोल स्पेस है तो कॉलम सेलेक्ट होगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला है बीस नंबर क्वेश्चन, और बीस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि मान लें कि एक्सेल शीट में आपके पास एक डेटा है और इस और ई कॉलम में आपके पास पूर्ण पूर्णांक मान ई टू से शुरू है। यदि नया कंडीशनल फॉर्मेटिंग रूल और ये फार्मूला लगाना है यहाँ पे कंडीशन कंडीशन में लागू किया जाता है तो क्या होगा? तो ये फार्मूला लगाएंगे तो क्या होगा? तो यहाँ पे बोल रहा है ग्रेटर देन मतलब दस से अधिक जब होगा तो क्या होगा कि कलर में हो जाएगा हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा कि ई कॉलम में डेटा मान दस से अधिक होने पर टेबल की रो हाईलाइट हो जाएगा, यानी जो भी कलर रहे चुना जाएगा वो कलर में हाईलाइट हो जाएगा। ऑप्शन ए जो है सही आंसर होगा।
और ये कहाँ पे लगाया जाता है, तो एम एस एक्सेल में देखेंगे होम मेन्यू में यहाँ पे मिलेगा कंडीशनल फॉर्मेटिंग। कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे क्लिक करेंगे तो नीचे आएंगे तो नीचे यहाँ पे आपको मिलेगा न्यू रूल। न्यू रूल पे क्लिक करेंगे तो न्यू रूल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूज ए फार्मूला टू पे क्लिक करके करेंगे और जो फार्मूला वहाँ पे दिया हुआ है वो फार्मूला यहाँ पे लगाएंगे और ओके करेंगे तो क्या हुआ कि जो ई जो है ई उस सेलेक्ट सेल को कॉलम को सेलेक्ट करके रखना है, उसके बाद ये फार्मूला लगाना है। तो जो भी कॉलम को सेलेक्ट रखेंगे उस कॉलम में ये अप्लाई हो जाएगा कि जब दस से ऊपर मान पुट करेंगे तो क्या होगा कि हाईलाइट हो जाएगा कलर में। तो ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि computer H D D computer H D D पर एक विशिष्ट नाम वाली जगह खाली स्थान है जो किसी यूजर को की हटाई गई फाइल या फाइल और फोल्डर्स को रखता है। तो जब जो भी डाटा फोल्डर होता है या फाइल होता है उसे डिलीट करते हैं तो कहाँ चला जाता है, तो रिसाइकल बिन में चला जाता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला बाईस नंबर क्वेश्चन बताना है और बाईस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि एक लिंक लिंक किए गए हुए स्लाइड तक मूव करने के लिए आप एम एस पावर पॉइंट दो हज़ार सोलह में किसी तह, किस तहत से तरह से हाईला हाइपर लिंक जोड़ेंगे। मान लें कि आप नॉर्मल व्यू मोड में हैं तो किस तरह से जोड़ना है ये बताना है। नॉर्मल व्यू के मतलब हुआ कि नॉर्मल व्यू जो होता है ये होता है जन, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर बताना है कि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी में देखेंगे तो बोल रहा है कि इंसर्ट टैब पर क्लिक करेंगे, उसके बाद हाइपर लिंक आदि को चूज करेंगे, वहाँ से आप हाइपर लिंक लगा सकते हैं। और हाइपर लिंक का डायरेक्ट जाने के लिए शॉर्टकट की क्या होता है, तो कंट्रोल प्लस के होता है। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा कि हाइपर लिंक लगाने के लिए आप कंट्रोल के प्रेस करेंगे या तो इंसर्ट मेन्यू में जा करके हाइपर लिंक पे क्लिक करके आप हाइपर लिंक लगा सकते हैं। हाइपर लिंक के मतलब होगा कि कोई भी लिंक को आ, उसमें ऐड करेंगे, कनेक्ट कर देंगे तो क्या होगा कि वहाँ पे लिंक जो है सेव हो जाएगा और उस लिंक पे कोई भी अगर क्लिक करेगा तो क्या होगा कि डायरेक्ट आप जो भी लिंक को ऐड करेंगे वो लिंक पे चला जाएगा। तेईस नंबर है कि एम एस एक्सेल में फॉर्मेटिंग सेल ऑप्शन किसी टेक्स्ट को परिभाषित कर कोण पर घूर घूरते दिखने की अनुमति देता है, घूमते देखने की अनुमति देता है। डिग्री में इसकी स्वीकृति सीमा क्या है, तो इसका घुमाने का कितना मैक्सिमम और मिनिमम कर घुमा सकते हैं, तो माइनस नब्बे से माइनस प्लस नब्बे तक घुमा सकते हैं। ये ऑप्शन कहाँ पे मिलता है, तो ये ऑप्शन आपको मिलता है एम एस एक्सेल में होम मेन्यू में। होम मेन्यू में यहाँ पे आएंगे तो और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फॉर्मेट सेल अलाइनमेंट पे क्लिक करना है। फॉर्मेट सेल अलाइनमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स खुलकर आएगा फॉर्मेट सेल का, और यहाँ पे देखेंगे तो मैक्सिमम जो है प्लस नब्बे तक और मिनिमम माइनस नब्बे तक घुमा सकते हैं। तो ये यहाँ से क्वेश्चन बन रहा था, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा माइनस नब्बे से प्लस नब्बे तक घुमा सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर। चौबीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने रहा।
चौबीस नंबर क्वेश्चन बताना है कि डिस्प्ले हो रही स्लाइड्स के चेंज के बीच स्लाइड्स के चेंज के बीच मोशन इफेक्ट अप्लाई करने के लिए उपयुक्त फीचर का को चुने। तो स्लाइड पे मोशन डालना है, तो स्लाइड पे क्या लगाया जाता है, तो स्लाइड पे लगाया जाता है ट्रांजिशन, और इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो स्लाइड पे लगाया जाता है ट्रांजिशन। तो स्लाइड ट्रांजिशन फीचर पे जाएंगे, ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। इस ट्रांजिशन मेन्यू में जाकर के स्लाइड पे ट्रांजिशन लगाएंगे तो उसमें मोशन आएगा। मोशन एक ट्रांजिशन का नाम भी है। अगला क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में स्टार्ट स्मार्ट आर्ट टैब के नीचे निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑप्शन नहीं है। तो स्मार्ट आर्ट जो होता है, स्मार्ट आर्ट जो अलग अलग का प्रकार होता है स्मार्ट आर्ट का, उसमें से कौन सा इसमें से प्रकार नहीं है स्मार्ट आर्ट का, ये बताना है। तो ऑडियो जो है स्मार्ट आर्ट का प्रकार नहीं है। स्मार्ट आर्ट यहाँ पे आपको मिलेगा इंसर्ट मेन्यू में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा स्मार्ट आर्ट। स्मार्ट आर्ट जो है लिस्ट है, प्रोसेस है, साइकिल है, हेरिटरी है और रिलेशनशिप है, मैट्रिक्स है, पिरामिड है, पिक्चर है। तो ये सब क्या है, तो स्मार्ट आर्ट का प्रकार है, जिसमें कि आपको यहाँ पे ऑडियो कहीं पे नहीं मिला। अगला क्वेश्चन बताना है छब्बीस नंबर, और छब्बीस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि खाली स्थान एक ऐसी छोटी छोटी लेकिन बहुत तेज मेमोरी है जिसे सीपीयू और मुख्य मेमोरी के बीच में लगाया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है कैश मेमोरी। ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला छब्बीस सत्ताईस है कि पहला वेब ब्राउजर कहाँ विकसित किया गया था, तो पहला वेब ब्राउजर कहाँ बनाया गया था, तो सर्न, सर्न कहाँ पड़ता है, तो स्विट्जरलैंड में बनाया गया था। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन बताना है, और अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस डी खाली स्थान को खोलता है, तो कंट्रोल डी से क्या ओपन होता है, तो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। ऑप्शन बी में देखेंगे तो फॉन्ट प्रोफेस्ड विंडो है, यानी फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला उनतीस नंबर बताना है, और उनतीस नंबर में पूछ रहा है कि एम एस वर्ड में सिलेक्टेड टेक्स्ट को खाली स्थान अनुक्रम का पालन करके कहीं और कॉपी किया जा सकता है। तो पहले दूसरे जगह को पेस्ट करने के लिए, यानी दूसरे जगह कॉपी करने के लिए क्या करेंगे, तो पहले कॉपी करेंगे, तो कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे और दूसरे जगह पेस्ट करने के लिए कंट्रोल भी करेंगे, तो कंट्रोल सी और कंट्रोल भी, ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला तीस नंबर है कि एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में रो और कॉलम को खाली स्थान के माध्यम से रिसाइज किया जा सकता है। रिसाइज का मतलब हुआ कि रो और कॉलम का हाइट या तो विड्थ, कॉलम का विड्थ बढ़ा सकते हैं, रो का हाइट बढ़ा घटा सकते हैं। तो किस मेन्यू में जा करके, तो होम मेन्यू में आपको फॉर्मेट ऑप्शन मिलेगा सेल्स ग्रुप में, वहाँ से आप बढ़ा घटा सकते हैं, जो कि हम यहाँ पे दिखाना दिखा देते हैं ताकि आपको सेटिंग से याद रहे। होम मेन्यू में देखेंगे यहाँ पे सेल्स ग्रुप मिलेगा और इस पर क्लिक करेंगे फॉर्मेट पे, तो फॉर्मेट में यहाँ सेल साइज में मिलेगा आपको row height, auto fill row height, column width, auto fill column width, default width, ये सब जो है यहाँ पे मिल जाएगा। कहाँ, तो होम मेन्यू के फॉर्मेट ऑप्शन में और सेल्स ग्रुप में। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, इकतीस नंबर इकतीस नंबर में पूछा जा रहा है कि किसी डायलॉग डायलअप कनेक्शन की स्पीड आमतौर पर खाली स्थान होता है। तो किसी डायलअप कनेक्शन की स्पीड कितना होता है ये बताना है। तो किस कितना होता है डायलअप की स्पीड होता है? तो छप्पन के बी पर सेकेंड होता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला बत्तीस नंबर क्वेश्चन बताना है और बत्तीस में पूछा जा रहा है कि एम एस एक्सेल वर्ड दो हज़ार सोलह में बुलेट लिस्ट खाली स्थान के नीचे आता है। तो बुलेट लिस्ट जो है किसके नीचे आता है ये बताना है। तो बुलेट जो है होम में मेन्यू में आता है और होम मेन्यू के पैराग्राफ मेन्यू में पैराग्राफ ग्रुप में मिलेगा। तो ऑप्शन बी, बी जो है डी जो है इसका सही आंसर होगा कि बुलेट ऑप्शन कहाँ मिलता है तो होम मेन्यू के पैराग्राफ ग्रुप ग्रुप में मिलता है। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन बताना है और इसे हम दिखाना चाहेंगे एम एस वर्ड में और यहाँ पे होम मेन्यू में आपको मिलेगा अलाइनमेंट ग्रुप में, पैराग्राफ ग्रुप में, पैराग्राफ ग्रुप यहाँ पे मिलेगा। पहला है क्लिप बोल्ड, दूसरा फॉन्ट, उसके बाद पैराग्राफ। पैराग्राफ में यहाँ पे अलग अलग तरीका का आपको बुलेट मिल जाएगा या नंबरिंग करने के लिए मिल जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। तैंतीस पेयर की किसी internet I P four I P V four address में खाली स्थान ऑक्टस प्रयोग किया जाता है। तो कितना ऑक्टस प्रयोग किया जाता है ये बताना है। तो कितना ऑक्टस प्रयोग होता है तो चार ऑक्टस प्रयोग होता है। ऑप्शन बी सी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला चौंतीस है कि एक्सेल में सेल ए वन और ए टू में क्रमशः नंबर फोर और सिक्स है, निम्नलिखित में से फार्मूला को क्या परिणाम होगा? तो फोर और सिक्स है तो इसका एवरेज क्या निकल कर आएगा ये बताना है। तो इसका एवरेज निकल कर आएगा छः चार दस बटे दो बट करेंगे तो क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। ऑप्शन जो है ए इसका सही आंसर होगा कि इसका एवरेज पाँच निकल कर आएगा। चलिए आगे चलते हैं पैंतीस नंबर पे कि एम एस वर्ड में वर्तनी और व्यक्तिकरण यानी कि स्पेलिंग एंड ग्रामर जांच के लिए क्या शॉर्टकट की होता है ये बताना है। तो स्पेलिंग एंड ग्रामर जांच करने के लिए डी सेवन का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा कि स्पेलिंग एंड ग्रामर जांच के लिए एफ सेवन प्रेस करेंगे तो डायलॉग बॉक्स खुल कर आएगा। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर क्वेश्चन बताना है कि एम एस एक्सेल में किसी पंक्ति की अधिकतम ऊंचाई लगभग खाली स्थान के बराबर बढ़ाई जा सकती है। तो एम एस एक्सेल में बढ़ाने के लिए तो पॉइंट चार्टर में होता है चार सौ नौ हाइट रो की बढ़ा सकते हैं और कॉलम की विड्थ मैक्सिमम दो सौ पचपन पॉइंट चार्टर बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में पंद्रह सेंटीमीटर के बराबर बनाई जा सकती है। ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन बताना है और सैंतीस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि एम एस पावर पॉइंट में एक नई स्लाइड इंसर्ट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की लगाते हैं? तो एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड को इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट की होता है control plus M. Option D इसका सही आंसर होगा। अगला अड़तीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोई सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा इसमें से नहीं है ये बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो डी बी टू जो है कोई सिस्टम सॉफ्टवेयर ये नहीं है। चलिए आगे चलते हैं और अगला है चालीस नंबर क्वेश्चन, सॉरी उनचालीस नंबर क्वेश्चन है।
और उनचालीस में पूछा जा रहा है कि यदि आप एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में किसी वर्कशीट के की प्रोटेक्टिंग के लिए जाते हैं तो कौन से ऑप्शन मौजूद होता है। तो प्रोटेक्टिंग के लिए जाते हैं तो कौन सा ऑप्शन मौजूद होता है ये बताना है। तो रो कॉलम्स रो कॉलम्स उपलब्ध होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? और इसका आंसर होगा स्ट्रक्चर विंडो। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। यदि आप एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में किसी वर्कशीट की प्रोटेक्टिंग के लिए वर्कशीट के लिए के लिए प्रोटेक्टिंग करना है तो कौन से ऑप्शन मौजूद होता है? तो स्ट्रक्चर विंडो जो है मौजूद होता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। आगे चलते हैं चालीस नंबर पे, और चालीस नंबर क्वेश्चन बताना है कि एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में वर्कशीट की वर्कशीट की प्रोटेक्टिंग के लिए आप आप पहले खाली स्थान पर क्लिक करते हैं और फिर अन्य उपयुक्त क्रियाओं का पालन करते हैं। तो पहले बनाना बताना है कि किस मेन्यू में जाते हैं, उसके बाद आगे क्या होता है। तो मेन्यू का नाम यहाँ पे बताना बताना है कि किस मेन्यू में जाना पड़ता है। तो उसके लिए रिव्यू मेन्यू में जा, जाना पड़ता है। और अपडेटेड वर्जन में जैसे 2016 वाले वर्जन में देखेंगे तो आपको रिव्यू मेन्यू मेन्यू में आपको एक प्रोटेक्ट ग्रुप ही मिल जाएगा। ऐसे पुराने वर्जन में आपको चेंजिंग ग्रुप है, यहाँ पे एम एस एक्सेल में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा रिव्यू मेन्यू, और रिव्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा चेंजिंग ग्रुप। चेंजिंग ग्रुप में ही आपको प्रोटेक्ट वर्कबुक, प्रोटेक्ट शीट और शेयर वर्कबुक का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। तो चलिए आगे चलते हैं इकतालीस नंबर क्वेश्चन पे, और इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस एफ का उपयोग खाली स्थान के लिए किया जाता है। तो एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस एफ का उपयोग किस लिए किया जाता है ये बताना है। तो इसके ये जो है टेक्स्ट अलाइन या पैराग्राफ के बीच संरेखन करने के लिए कंट्रोल एफ का उपयोग किया जाता है। इसका मतलब हुआ कि सेंटर अलाइनमेंट करने के लिए शॉर्टकट की जो होता है कंट्रोल एफ होता है। अब है बयालीस नंबर क्वेश्चन। बयालीस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि एम एस वर्ड में वर्कशीट शॉर्टकट कंट्रोल प्लस वाई का उपयोग खाली स्थान के लिए किया जाता है। तो कंट्रोल प्लस वाई किसका शॉर्टकट की होता है ये बताना है। तो अंतिम जो है कंट्रोल वाई से क्या होता है अंडू होता है, यानी बैंक पाछे की ओर जाता है, और कंट्रोल वाई से रीडू होता है यानी आगे की ओर जाता है। तो कंट्रोल जेड से रीडू होता है, यहाँ पे कंट्रोल वाई है, कंट्रोल वाई से आगे की ओर जाता है और कंट्रोल जेड से पीछे की ओर जाता है। तो आगे की ओर जा के मतलब हुआ कि अंडू अंडू सॉरी रीडू होगा। ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा कि किसी अंतिम अंतिम एक्शन को रीडू कर करने के लिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला तैंतालीस नंबर क्वेश्चन बताना है, और तैंतालीस में पूछ रहा है कि एम एस वर्ड में alt plus shift plus N का एन कुंजी, इस कुंजी संयोग का उपयोग खाली स्थान के लिए किया जाता है। तो किस लिए किया जाता है ये बताना है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा डॉक्यूमेंट में मेल मर्ज मेल मर्ज परिणाम को इकट्ठा करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला चौवालीस है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस एड्रेसिंग मोड में ऑपरेटेड शीघ्रता से कोडअप कोडअप का अनुसरण करता है। तो कोडअप का अनुसरण कौन करता है ये बताना है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कि इमीडिएटली जो है कोडिंग का उपयोग करता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं पैंतालीस नंबर क्वेश्चन पे। और पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि file editing edit file edit edit view जैसे विकल्प खाली स्थान पर किसी विंडो में उपलब्ध होता है। तो कौन सा विंडो में उपलब्ध होता है ये बताना है। तो file edit file edit view जैसे विकल्प खाली स्थान में किसी विंडो में उपलब्ध होता है। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा मेन्यू बार में उपलब्ध होता है। व्यू जो है मेन्यू का नाम है, जैसे इंसर्ट मेन्यू है, होम मेन्यू है, तो उसी तरह से व्यू जो है अंतिम जो व्यू का नाम होता है व्यू मेन्यू ही होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी मेन्यू बार कहलाता है वो। अगला है छियालीस नंबर क्वेश्चन की एम एस वर्ड में अल्ट प्लस शिफ्ट प्लस के इस कुंजी संयोग का उपयोग खाली स्थान के लिए किया जाता है। तो इसका उपयोग किस लिए किया, किया जाता है? तो इसका उपयोग किया जाता है किसी मेल मर्ज के प्रीव्यू में। ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा कि किसी मेल मर्ज के प्रीव्यू में ऐसा देखता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर, और सैंतालीस नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एम एस वर्ड में कुंजी संयोजन अल्ट प्लस शिफ्ट प्लस ई का उपयोग क्या है। तो इसका अल्ट प्लस शिफ्ट प्लस ई का उपयोग क्या है ये बताना है। तो इसका उपयोग है मेल मर्ज डेटा सोर्स को के संपादन। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला अड़तीस अड़तालीस नंबर है कि एम एस एक्सेल में कंट्रोल प्लस पे, पेजअप इस कुंजी संयोग का उपयोग किस लिए किया जाता है। तो कंट्रोल प्लस पेजअप का उपयोग किस लिए किया जाता है ये बताना है। तो इस किस लिए किया जाता है? तो बाएं बाजू वाली पिछली वर्कशीट पर जाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला उनचास नंबर है कि एम एस वर्ड में alt plus control plus S यह कुंजी संयोजन खाली स्थान को ओपन करता है। तो alt plus control plus S से क्या ओपन होता है ये बताना है। तो ये इससे ओपन होता है टैगल स्प्लिट स्क्रीन। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा। अगला बताना है पचास नंबर क्वेश्चन, और पचास नंबर क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। पचास नंबर क्वेश्चन बताना है कि M S M S Excel दो हज़ार सोलह विंडो के बाएं बटन पर प्लस का प्लस पर क्लिक करने के लिए करने के बजाय खाली स्थान के द्वारा एक सीट को जोड़ा जा सकता है। तो सीट को जोड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो होम मेन्यू में जाएंगे और होम मेन्यू में जाने के बाद इंसर्ट इंसर्ट ऑप्शन में जाएंगे। इंसर्ट ऑप्शन पे जा करके आपको इंसर्ट सीट करेंगे तो क्या होगा, नया सीट इंसर्ट हो जाएगा। कैसे यहाँ पे करेंगे दिखाना चाहेंगे, एम एस एक्सेल में आकर के होम मेन्यू में आएंगे। होम मेन्यू में आपको यहाँ पे मिलेगा इंसर्ट ऑप्शन, सेल्स ग्रुप में इंसर्ट ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको इंसर्ट सीट करेंगे तो क्या होगा कि एक नया सीट बनकर तैयार हो गया। तो दूसरा ये तरीका था सीट लेने के लिए, और दूसरा तरीका कि यहाँ से आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो सीट जो है आते जाएगा इस तरह से। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन है इक्यावन नंबर। इक्यावन नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि आप कंप्रेस्ड किए जाने वाले फाइल फोल्डर के चयन के लिए के बाद कंप्रेस्ड करने के लिए नीचे नीचे के किस चरण का उपयोग किया जाता है, किस चरण का उपयोग किया, किया जाता है ये बताना है। तो ये जो है राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद लेफ्ट क्लिक, लेफ्ट क्लिक, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा सॉरी ऑप्शन ए कि राइट क्लिक, उसके बाद सेंड टू पे क्लिक जाएंगे, सेंड टू पे जाने के बाद कंप्रेस्ड फोल्डर करेंगे, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। चलिए बावन नंबर क्वेश्चन बताना है और बावन नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एम एस एक्सेल में एम एस एक्सेल में एम ओ डी मोड फंक्शन का प्रतिक्रिया क्या का होता है, तो मोड फंक्शन का प्रतिक्रिया क्या होता है ये बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फंक्शन के लिए दो ऑपरेशन ऑपरेटेड का मॉडरेट मूल्य, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला है तिरपन नंबर क्वेश्चन और तिरपन नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि उस एम एस एक्सेल वर्जन में वर्कबुक प्रोटेक्ट किस विकल्प के तहत प्रोटो प्रोटेक्ट प्रोटेक्टिंग विंडो का अर्थ क्या है, इसमें क्या मौजूद होता है। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी की विंडोज़ को ब्रेक नहीं किया जा सकता, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला बताना है चौवन नंबर क्वेश्चन और चौवन नंबर क्वेश्चन है कि मेल मर्ज में कौन सा दो डॉक्यूमेंट आवश्यक होता है, तो दो डॉक्यूमेंट आवश्यक होता है मेल मर्ज में, कौन सा है डॉक्यूमेंट आवश्यक होता है, तो ऑप्शन डी है कि मेल डॉक्यूमेंट और डेटा सोर्स जो है मौजूद महत्वपूर्ण है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला बताना है पचपन नंबर और पचपन में पूछ रहा है कि एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह में रिसिपिटेड एक्सेल रिसिपिट्स एक्सेल का विकल्प खाली स्थान के नीचे आता है, तो किसके नीचे आता है ये बताना कि किस नीचे के मतलब हुआ कि किस मेन्यू में आता है, तो किस में आता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कि फाइल मेन्यू में आता है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा कि एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह में रिसिप्टेड रिस्पेक्टेड रिस्पेक्टेड एक्सेल का विकल्प खाली स्थान के नीचे आता है, तो फाइल मेन्यू में आता है रिस्पेक्टेड। चलिए अगला छप्पन नंबर क्वेश्चन कि एक लिंकर खाली स्थान के लिए जिम्मेदार होगा होता है, तो एक लिंकन के लिए लिए जिम्मेदार होता है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा कि ऑब्जेक्ट फाइलों को लिंक करने के लिए जिम्मेदार होता है हाइपरलिंक, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन बताना है संतावन नंबर और संतावन नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एम एस एक्सेल में शिफ्ट प्लस स्पेस कुंजी संयोग का उपयोग किया है, तो शिफ्ट प्लस स्पेस अभी हम बताए थे कि रो को सिलेक्ट किया जाता है शिफ्ट प्लस स्पेस से, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी होगा कि किसी रो को सिलेक्ट करने के लिए। चलिए आगे चलते हैं अंठावन नंबर क्वेश्चन पे और अंठावन नंबर क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह में स्मार्ट आर्ट टैब में पिरामिड और मैट्रिक्स नाम वाले दो विकल्प उपलब्ध होते हैं, उनमें से उनमें से प्रत्येक में कितने सब ऑप्शन सब ऑप्शन मौजूद होता है होते हैं, तो कितने सब ऑप्शन मौजूद होते हैं ये बताना है। तो स्मार्ट आर्ट में सब ऑप्शन कितने मौजूद होता है, तो इसका सब ऑप्शन बताना है। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन डी यानी छः सब ऑप्शन होता है। चलिए आगे चलते हैं उनसठ नंबर क्वेश्चन पे और उनसठ नंबर क्वेश्चन है कि U S B four point zero यदि हाई स्पीड वाला यूएसबी खाली स्थान के उच्चतम अंतराल दर को सपोर्ट करता है। तो किसे सपोर्ट करता है ये बताना है। तो किसको सपोर्ट करता है? तो तो चार चालीस मेगाबाइट पर सेकेंड को सपोर्ट करता है। अगला है छप्पन नंबर क्वेश्चन, और छप्पन नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एम एस वर्ड स्क्रीन में आप जूम स्क्रीन को क्या कहा जाता है? तो जूम स्क्रीन को क्या कहा जाएगा? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी यानी बॉटम, सॉरी साठ नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बॉटम राइट, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा कि एम एस वर्ड स्क्रीन में आप जूम कंट्रोल को कहाँ देखते हैं? तो जूम कंट्रोल कहाँ होता है? तो राइट साइड में बॉटम में यानी नीचे में होता है। तो आज का सेट समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर।